कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूँ कबीर दोस्तों विवो ने एक बिल्कुल लेटास फोन लाँच कर दिया वीवो का वाई 200 प्रो और एक कर्व डिस्पे के अंदर काफी सई फोन लाँच किया है इसका जो प्राइज है 25,000 रुप है और इस पर कुछ डिस्काउंड वगएर भी चल लाँ वो भी मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊँगा पहले इनकी जो वाई सेरीज होती थी वो 15,000 रुपे के या 20,000 रुप के अंदर होती थी वीवो कंपनी पे भी अब महेंगाई का असर पढ़ने लगा है तो इसलिए उन अपनी वाई सेरीज 25,000 रुप तक क्योंकि 25,000 रुप के इरेंज में इनकी वी सीरीज आती थी जो के ज़्यादा प्रीम होती थी तो अनबॉक्सिंग में मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा डारेकली फोन को देख लेते हैं यहां पर डिजैनिंग वगर इसके काफी बढ़ी है बॉक्स के अंदर दोस इचे जो इसका टेक्शर है वह सिल्क स्टाइल ग्लास डिजाइन के अंदर है लेकिन एट दैन यह प्लास्टिक ही है उसके लाव इसके अंदर आपको आईपी 54 रेटिंग मिलेगी तो पानी वगर ऐसे काफी हता कि यह फोन सीफ रहेगा बात करें इसके वेट की तो 172 ग्र करके जरूबत आईगा तो एक कुछ इस तरीके से यहां पर इसका यूजर इंटरफेस मिलेगा मल्टि टास्किंग को बहुत ही जादा इन्हांस कर दिया वीवो ने यहां पर मिनी विंडो का आप्शन वगरा भी एट कर दिये गया उसके अंदर आप ड्रायर के अंदर काफी बड़ी ऐसा वीवी एक्सपिरियंस मिल जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपको यहां पर वीडियो वगरा में वीविविंग एक्सपिरियंस मिलेगा कलर बहुत ही जवबद से इसके जो कंट्रास्ट वगरा वो भी बहुत सही आ रहा है डिस्प्ले का आपको प्रॉब्लम इतनी देखने को नहीं मिलेगा अगर आप इसको सनलाइट वगरा में यूज़ करेंगा ज्यादा लाइट में तो काफी बड़िया सी यहां पर डिस्प्ले की ब्रैटनेस है थर्टीन हंडेट निट्स की आपको पीक ब्रैटनेस मिलेगी स्फोन में कव्ड़ की वैसे यहां पर जूब वीवें एक्स्पीरेंस है बहुत ही जवज़त से इस फोन का उसके लावा दोस्तों रिफ्रेश रेट की बात करें तो 120 हर्स का आपको इसके अंदर टॉप रिफ्रेश रेट मिलेगा जो के काफी बड़िया है यहां पर जो टच के बाद एकदम र फिंगर्पिंट जो मिलते हैं इन डिस्प्ले वह बहुत ही ज़्यादा एकुरेट मिलते हैं इंसेंड आपको यहां पर परफॉर्मस देते हैं उसके लावा जो टच के स्प्रीड वगएर और टच का रिस्पॉंस है वह भी बहुत ही जवज़त है तो दोस्तों यह सारी ची इस फोन के साथ एक मैमरी काड नहीं लगा सकते यह एक हाइब्रेट फोन है इसके अंदर जो स्टोरेज वगएर वह आपको 128GB मिलेगी जिसमें से डिटेक्शन वगएर भी थोड़ी सी की जाएगी तो 19GB के आसपास यहां पर डिटेक्शन की गई है 128GB मिसे जो काफी सगी है मतलब काफी जादा स्टोरेज हमें योज़ करने के लिए दे दी गई है इस फोन के अंदर रैम की बात करें तो 8GB वाला मेरे पास यह वैरियंट है 8GB वर्चुली रैम और बढ़ जाएगी तो टोटल जो आपको रैम की परफॉमंस मिलेगी वो 16GB की मिलेगी Android का भी को लेट क्योंकि 8GB लिए जल्दी परफॉमंस दे रहा है इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलेगा वो वैल्यू फॉर मनी तो नहीं है बिल्कुल भी क्योंकि Qualcomm Snapdragon 695 इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलेगा 6 नानोमीटर में यह प्रोसेसर मोसली 10,000 पे के फोन में हमें देखने को मलती है कि इनके प्रोसेसर वगरा जोते हैं वो काफी डाउन होते है तो यह प्रोसेसर 25,000 पे के फोन में आना कोई सेंस तो नहीं बनता क्योंकि इनके जो 15,000 पे के फोन है उन फोनों में इस फोन से ज़्यादा फास प्रोसेसर है लेकिन रैम बच्छी दी गई इसलिए आप अगर ऐसा सोचनेश के अंदरा बहुत हैवी गेम खेल लेंगे और यह फोन हीट या लैग वगरा नहीं करेगा तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है यह ज़्यादा हैवी गेम में हो सकता हीट भी ज़्यादा कर जाए और लैगिंग वगरा तो देखने को ही मिलेंगे आप एक जन्नेट यूजर है आप ज्यादा गेमियों वगरा नहीं करते या फिर ज्यादा मल्टी टास्किंग नहीं करते हैं तो आपके लिए फोन के अंदर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी आपको बड़िया फोन मिले गई है लेकिन जो लोग थोड़ा सा ह उसके लावब 44 वाट का यह फास चार्जिंग सपोर्ट करता है यह लगवग आपका पचास पसंट फोन चार्ज होएगा थाइस मिनट में जो के एक एवरी सा टाइम है उसके लावब दोस्तों यहां पर बात करने क्नेक्टिविटी की तो यह आपको 5G कनेक्टिविटी के स जाएगा और फ्रेंट कैमरा आपको काफी बड़िया मिल जाएगा 16 Megapixel का इसके अंदर आप 60fps की रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते वो 30fps में होगी कैमरे के अंदर options वगरा काफी सारे दिए गए जैसे आपको portrait mode मिलेगा नाइट mode मिलेगा उसके लावब यहां पर आपको photo video औ Instagram का option मिल जाएगा जिससे आप Instagram की Reels वगरा या YouTube Shots वगरा बनाना चाहेंगे तो बहुती जादा enhancement कर देगी अपनी से और काफी सारे option और मिल जाएगे आपको विजय से live photos वगरा के option मिल जाएगे तो modes वगरा तो इस phone के अंदर काफी सारे दिएगा है अगर आप एक photo या video क इसाब से phone देख रहा तो उसमें आपको कोई भी कमी नहीं मिलने वाली picture quality की बात करें तो यह दोस्तों इसकी picture quality है price के सबसे ठीक ठाक picture quality ऐसा नहीं कहूंगा वह बहुत दबजास camera यह extreme level का यह आपको 15,000 अगर आपको वीवो का phone लेंगे उसमें भी आपको ऐसी clarity देखने को मिल जाएगी तो दोस्तों pricing वगर की बात करें तो यह 25,000 रुपी की range के अंदर यह phone launch हुआ है और इस phone पे जो भी discount चल ला हो 1500 रुपे का चल ला है तो discount होने का बाद 23,500 रुपे का आपको यह cost कर जाएगा उससाब से इसके अंदर आपको curve display एक बड़ी advantage मिलेगी 3500 में इन square सा module दिया गया, round shape आला module नहीं दिया गया, यह एक बड़ीया चीज लगी मुझे spoon में और पीचे का जो texture है, पूरा matte finish के अंदर है feather के साथ, तो designing में भी काफी सही है, इसके अंदर एक आपको black color मिल जाएगा और एक यह green color, दो colors इसमें available हैं, उसके अलाब दोस्तों मुझे एक कमी all लागी इसके processor के अंदर, इसके अंदर थोड़ा fast processor होना चाहिए, थोड़ा नहीं और double fast processor होना चाहिए, जिस price range में है, लेकिन वीवो नहीं यह आप processor में कंजोसी कर दी, और RAM के बात करने तो 8GB के अंदर है, लेकिन इसके अंदर मेरे साबसे 12GB RAM होनी चाहिए थी, ताके processor की कमी को पूरा कर दे, लेकिन यह आप हम 8GB RAM देखने को मिली, उसके लावा storage वगरे भी काफी average है, दोस्तों इसकी pricing वगरे के साब से मैं यह कहूँगा कि value for money तो phone नहीं है, लेकिन जिनको curve display चलानी है, उनके साब से एक ठीक phone नहीं है, इस फोन में यही advantage है, इसका display display curve दिया हुआ है, और इसके लावा इस phone मुझे कोई advantage है, ऐसी बड़ी देखने को नहीं मिली, आपको इस phone दोस्तों कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताइएगा, वीडियो अच्छी लगए तो एक लाएक जरूर कीजीगा, और चैनल पर नहीं तो subscribe जरूर कर लिजीगा, ताके latest videos अब तक आती रहें, उसके लावा दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अगले unboxing के comparison के साथ,